हाजी नमस्कार मैं सुनील याद्धा हूँ उतकर्ष के इस डीजिटल प्लेटफर्म से आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ अपने उतकर्ष परिवार में और आज आपको पहले से ही वाकिप हो आप दोड़नाचारी श्रीच और जहां से अपन पॉलिटी की किलास वाले हैं तो आज अपन पहली किलास और इस सलोगन के साथ ध्यान रखेगा इस करम भूमी पर सरम सभी को करना पड़ता है रब सिर्फ लकीरे देता है रंग हमें भरना पड़ता है और आज आपकी पॉलिटी की किलास में आपका सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन ठीक है तो देखेगा पहले अपन थोड़ी सी सलेबस के उपर चर्टा कर लेते हैं कि अपन पढ़ेंगे कैसे इसको तो देखेगा पहले अगर अपन इंडियन पॉलिटी की बात करें भारती राजवेवस्ता की तो अपन किस परकार से पूरे सलेबस को मैंटेन करने वाले हैं ध इसके बाद में आपन पढ़ेंगी संग्वय उसका राज्य छेतर, फिर अपनद्ध्यन करेंगी राज्यों का पुणरगठन, फिर इसके पस्ता अपन देखेंगी नागिरिकता, कौन सा पाड़ देखेंगे आप, नागरिकता वाला, नागरिक्ता के बाद में अपना अध्यन करेंगे मूल अधिकार और मूल अधिकार के बाद में अपना अध्यन करेंगे DPSP नीती निदेशक्तात्वे और फिर अपना अध्यन करेंगे मूल कर्टबी एक पार तो आपका ये हो जाएगा जहां से आपका पूरा एक सलेबस, यहां से अपन शुरुवात करेंगे, जहां से आपकी परस्तावना है, जहां से अपन पहले पॉइंट की शुरुवात करेंगे, फिर संगोर उसका राज्य छितर है, फिर राज्यू का पुनर गटन है, फिर अपन नागरिता पढ़ेंगे, फिर मूल अदिकार, फिर DPSP और फिर अपन पढ़ेंगे मूल कर्तवे के लिया इसके बाद में देखेगा इसके बाद में जो अपना ध्यन करेंगे वो करेंगे आपकी संग सरकार और संग सरकार जो आपके भाग पांच में है और अनुछेद 52 से 151 की बीज में है तो इसका ध्यान करेंगे और यहां से फिर अपनी इंडियन पॉलिटी का एक complete पार्ट हो जाएगा और फिर ध्यान रखेगा थोड़ा सा पार्ट और बचेगा जिसमें आप पढ़ेंगे सविधान निर्माण सविधान निर्माण यह सब के लास्ट में पढ़ेंगे अपन सविधान निर्माण और एक और पॉइंट पढ़ेंगे अपन सविधान की विशेष्ता सविधान की विशेष्ता वाला जो पॉइंट है यह अपन सब के लास्ट में पढ़ेंगे अब आप कहेंगे कि गुरुदेव सबके लाश्ट में क्यों क्योंकि शुरुवात तो यहीं से होती है सविधान निर्माण और जो सविधान की विशेशताएं हैं वो सबसे बैस तरीका हमें सहे ही होता है कि आप पॉलिटी की लाश्ट में पढ़िए क्यों, क्योंकि उन सारी चीजों का थोड़ा थोड़ा इंट्रोडेक्शन आपके अंत तक होता हुआ चला जाएगा, और जब आप इस पॉइंट को पढ़ेंगे, तो बड़ी आसारी से आपके सारी क्यूशन, सारी स्वाल, सारी जवाब आपको मिल जाएगी, ठीक है, तो सबस्ते हुए स्टुडेंट्स लिखते भी रहना आप साथ साथ, बहुत प्यारा पॉइंट है, बहुत जबर्दस पॉइंट है, देखेगा, एक मिल देखेगा, जो प्रस्तावना है, उदेशी का है, ये है क्या, सबसे पहले आप ये बात जान दीजिएगा, कि प्रस्तावना किसे कहोगे आप, तो आप कहेंगे कि प्रस्तावना है, वह सविधान का सार होती है, वह सविधान का क्या होती है, सार होती है, और नमबर दो, प्रस्तावना सविधान के उदेश्यों को दरसाती है, प्रस्तावना सविधान के किसको दरसाती है, तो आप कहें तो एक्चुल में प्रस्तावना है क्या तो आप कहेंगे प्रस्तावना किसी भी देश के सविधान की होती है और यह सविधान के उदिश्यों को क्या करती है दर साती है किलियर होगे इसके प्रस्तावना के बारे में अनेक कथन कही जाते हैं और वेरी वेरी इंपोर्टेंट ध्यान रखेगा कि प्रस्तावना के बारे में अनेक क्या कही जाते हैं कथन और ध्यान रखेगा अगर आप कथन को तयार करना है तो सबसे पहले प्रस्तावना की तुलना आप एक महीला से क एक बात ध्यान रखेगा एक महिला एक पत्नी होती क्या है समझना आप कहेंगे कि पत्नी होती है वो एक पती का परीचय पत्तर होती है एक पती क्या होती है परीचय पत्तर होती है बता यह होती है कर नहीं होती है आप कहेंगे सर बिल्कुल होती है परीचय पत्तर जब भी पतनी को देखते हैं किसी की पतनी को आप देखते हो तो सिधा सिधा एक इंट्रोडक्शन जाता है कि आर किसकी पतनी है और पीछे से आवाज आती है काले की पतनी है तो इसका मतलब महिला अपने आप में क्या होती है तो आप कहेंगे महिला एक पती का परीचय पत्तर होती है दूसरा और क्या होती है महिला तो ध्यान रखेगा एक महिला एक पती की आत्मा होती है एक महिला एक पती का आभूशन होती है एक महिला एक पती की क्या होती है फूंजी होती है ध्यान रखेगा कि एक आत्मा महिला क्या होती है आत्मा होती है एक स्वरुवात में जब साधी होती है, तो आत्मा ही दिखाई देती है, इसके बाद में अगर प्रेतात्मा दिखने लग जाए, तो इसका मेरो का मालूम नहीं है, फिर आभुषण, आभुषण का मतलब है मान, मरियादा वे इज़त का सुचक होती है, और कुंजी, कुंजी राजनेतिक कुंडली होती है, जनम कुंडली या क्या होती है, राजनेतिक कुंडली होती है, ध्यान रखिएगा, पहले समझेगा हर चीज को, बिल्कुल मस्ती से समझेगा, इसके बाद में जैसे आपका कंसर्प्ट के लिए, वैसे आपको मजा आने वाला यहां से, हर क्या होती है जनम कुंडली होती है राजनेतिक कुंडली होती है अगर अच्छी महिला आजाए अच्छी पत्नी आजाए तो आपको किसी के हाथ दिखाने की जुरूत नहीं है वो आपकी लाइफ बनाती भी है और आपकी लाइफ बिगाडती भी है और देखेगा एक महिला क्य और तेरे नाम पर खतम, तेरे नाम से शुरू और तेरे नाम पर खतम, अगला देखेगा एक महिला क्या होती है, तो एक महिला एक पती की गहन सिद्दान्तूं का रहिस से होती है, बताईएगा वई, होती है कर नहीं होती है, कि एक पती के राज सिर्फ उसकी पतनी ही जान सकत और ध्यार लखेगा एक महिला और क्या होती है तो एक पतनी एक पती का आत्मा एवं सार होती है आत्मा एवं क्या होती है सार तो समझेगा यह जो सारे कथन आ रहे हैं यह टोटल के टोटल कथन है प्रस्तावना के बारे में कि एक्चुल में प्रस्तावना है क्या तो आप कहे प्रस्तावना सविधान का परिचय पत्र होती है, प्रस्तावना सविधान की आत्मा आभूशन कूंजी होती है, प्रस्तावना सविधान की जनम कुंडली ओबलिक राजनेति कुंडली होती है, प्रस्तावना सविधान का आधी वाके ओबलिक प्रारंब होता है, प्रस्तावन सविधान के गहन से दान्तूं का क्या होती है रहिस्य होती है और प्रस्तावना सविधान की आत्मा एवं सार दोनों होती है तो ध्यान रखेगा एक तो सीधे-सीधे कथन आपको याद होने चीए एक तो सीधा ही आपसे कथन पूछा जा सकता है कि सविधान की आत्मा किसे कहा सभिधान का आभुशन कुंजी किसे और कि श्यतुर किईक में आत्मा वैसर किसे और उद्धाक लाती सिद्न कवा सब сил करने परकर्द नुद्धेस. कि शुन मिली नहीं रहें आपको तो ध्यान रखेगा प्रस्तावना सविधान का परिचय पक्तर होती है ये किस ने कहा है तो आप कहेंगे ये एने पाल की वाला ने कहा है इसके बाद में जनम कुंडली या राजनेति कुंडली होती है ये किस ने कहा है तो आप कहेंगे ये K.M. मुनसी ने कहा है किस ने कहा है K.M. मुनसी ने क्या कहा है तो साथ-साथ याद भी करते जाए और क्लास का अपना उदिश्य ध्यान रखेगा साथ-साथ तयार भी करना इसको तो ठीक है जनम कुंडली उबलिक राजनेती कुंडली किसी करते हैं तो किसने कहा है केम मुन्सी ने आदी वाक्त की किसने कहा है जहां रखेगा आदी वाक्त की कहा है गोविंद दास ने कहा है गहन सिद्दान्तु का रहिस्य है ये किसने कहा है तो ये कहा है जेबी करपलानी किस ने कहा है जे बी करपलानी ने कहा है और प्रस्तावना आत्मावैसार दोनु है यहां रखेगा प्रस्तावना आत्मावैसार दोनु है यह किस ने कहा है तो यह कहा है जे एल नहरू ने जवाहर लाल नहरू ने बताइए इतना इतना केलियर हुआ कि नहीं हुआ सबसे पहल प्रस्तावना को यदी एक सब्द में अपन परिभासित करें तो आप कहेंगे प्रस्तावना किसी भी देश के सविधान का सार होती है और वह उसके उदेशियों को परदर्शित करती है नमबर दो प्रस्तावना के बारे में क्या कही जाते हैं अनेक कथन कही जाते हैं ये कथन तयार होने चाहिए आपको कि प्रस्तावना है क्या तो आप कहेंगे प्रस्तावना सविधान का परीचे पतर है दूसरा प्रस्तावना सविधान की आत्मा आभुशन कुंजी है तीसरा प्रस्तावना सविधान की जनम कुंडली या राजनेती कुंडली है चोथा प्रस्तावना सविधान का आदी वाक्य है प्रस्तावना सविधान की गहन सिद्धान तुंका रहिस्य है और प्रस्तावना सविधान की आत्मा और सार है यहां से कोई भी statement आप से पूछा जा सकता है, दूसरा क्यूंसर फिर में बाद चीत कर रहा हूँ, यहां पर यह ध्यान रखीगा, चार statement दे सकता है, चार व्यक्ति दे सकता है, जिसने कहें है, और एक दूसरी से क्या करवा सकता है, वो सुमेलित करवा सकता है, तो परिचय पत्र किस ने कहा है, ए नेपाल की वाला ने कहा है, आत्मा आभूशन कुंजी किस ने कहा है, थाकुरदास भारगव ने कहा है, जनम कुंडली ओबलिक राजनेति कुंडली किस ने कहा है, तो आप कहेंगे केम मुंसी ने कहा है, आदी वाकि गोविन दास ने कहा है गहन सिद्दान्तूं का जो रहिस्य है वो किसने कहा है जे बी करपलानी ने और आत्मा वैसार दोनू है ये किसने कहा है तो आप कहेंगे जे अल नहरू ने कहा है अब यहां से में एक चीज और आपका किलियर कर देता हूँ एक और पूछा जाता है कि प्रस्तावना सविधान का कुण्जी नोट है समझना प्रस्तावना सविधान का कुण्जी नोट है ये किसने कहा है तो ये आप कहेंगे अरनेस्ट बार करने कहा है किसने कहा है पूछाजे परस्तावना सविधान की कुण्जी नोट है, तो आप कहेंगे अरनेस्ट बारकर, क्या कहेंगे, अरनेस्टे बारकर, बताईए, किलियर हुआ अक नहीं हुआ, हो गया, तो एक लास्ट कथन और याद रखेगा, लास्ट कथन कहा जाता है, कि परस्तावना आत्मा है, तो सविधान उसका सरीर है, परस्तावना आत्मा है, तो सविधान उसका क्या है, सरीर है, और ये किस ने कहा है, तो ये कहा है, दोस्तो सुभास कश्यपने, किस ने कहा है, सुभास कश्यपने कहा है, बताईएगा बई, पहला पॉइंट किलियर हुआ कि नहीं हुआ, कि प्रस्तावना के बारे में क्या-क्या कथन कही जाते हैं, फटा-फट थमसब कर दीजिएगा, कि सर यहां तक याद भी हो गया है, और किलियर भी हो गया है, क्यूशन की परकति जरूर देख लीजिएगा, कि क्यूशन यहां से दो टाइप के हो सकते हैं, एक तो सीधा आप से क कथन पूचा जा सकता है, और नमबर दो, इन कथनों को एक दूसरी से क्या करवा सकता है, सुमेलित करवा सकता है, क्लियर चलो जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शांदार, और इसी जोस के साथ आते रहें, मस्त पढ़ते रहें, क्लियर, अब देखेगा, अगला अपन बातचित करें कि विश्वय में अगर अपन बातचित करें कि विश्वय में सरो पर्थम जो प्रस्तावना थी वो आई कहां से ये प्रस्तावना का बुलबुला उठा कहां से तो आप कहेंगे कि विश्वय में सरो पर्थम प्रस्तावना अमेरिका के सविधान की किसके लिखी गई आप कहेंगे अमेरिका के सविधान की लिखी गई याद रखना वई किस सविधान की लिखी गई अमेरिका के सविधान की फिर आप कहेंगे कि इस सविधान की ही क्यों ये बुलबुला अमेरिका में ही क्यों उठा तो आप कहेंगे इसका जबाब क्योंकि अ अमेरिका का सविधान, विश्वे का पर्थम लिखित सविधान है, याद रखेगा वई, पर्थम जो लिखित सविधान है, वो किस देश का सविधान है, आप कहेंगे अमेरिका का, और सबसे पहले प्रस्तावना का कंसेप्ट भी कहां आया, तो आप कहेंगे अमेरिका की सवि जाद रख लिए जीगा कि अमेरिका का जो सविधान है वह विश्वय का सबसे छोटा सविधान भी है जिसमें केवल कितनी अनुछेद हैं तो आप कहेंगे जिसमें केवल साथ अनुछेद हैं जो 1787 में निर्मित हुआ और 1789 में क्या हुआ लागू हुआ अगर अपने यहीं पर एक और बात करें कि विश्वय का सबसे बड़ा लिखित सविधान किसका है तो सबसे बड़ा जो लिखित सविधान है वो अपने भारत का है बाई इसका है भारत का सविधान विश्वय का सबसे बड़ा और लिखित सविधान है फिर याद रखिएगा बारती सविधान में तीन विवस्ताइए हैं, एक तो भाग हैं, तो आप कहेंगे कि भारती सविधान में भाग कितने हैं, तो वह हैं 22, फिर आप कहेंगे अनुचेद, अनुचेद कितने हैं, 395 और इसके बाद में आप कहेंगे अनुचूची और अनुचूची पहले 8 थी, और वर्तमान में कितनी है, बारा है, तो देखो, जीरो से, जीरो से लगातार आपको 100% तक ले जाओंगा मापको, लेकिन पढ़ना बड़ी सिद्धत से, तो ध्यान रखेगा, विश्वय में अगर आपने बादचित करें, कि सरो पर्थम प्रस्तावना किस देश के सविधान क लिखी गई, तो आप कहेंगे, अमेरिका के सविधान के लिखी गई, क्यों लिखी गई, तो आप कहेंगे, कि अमेरिका का जो सविधान है, वह है विश्वय का पहला लिखित सविधान है, और अब ध्यान दखेगा, छोटी-छोटी पाते, और याद रख लीजीगा, कि यह विश्वय का सबसे चोटा सविधान भी है तो यहीं पर अपने एक और बातचित करें कि विश्वय का सबसे बड़ा लिखित सविधान किसका है तो आप कहेंगे भारत का है जिसमें बहाग कितने हैं 22 हैं अनुचेत कितने हैं 395 हैं और अनुचुचिया कितनी है तो आप है कि आपके याद हो जाना चाहिए सर्त एक फिर कह रहा हूं क्या हो जाना चाहिए याद साथ साथ तयार कर लें इस चीज को लिख लें PDF मिल जाएगे आपको टैंसन फिरी रहें लेकिन परते एक चीज का पोस्ट मार्डम करते वी चलना है अपन को बताएं किलियर हो आक नही में आई क्यूं कि विखका पर्थम लिखित सविधान है और फिर आप चोटी सी बात और एक की विखका सबसे से वेरी वेरी इंपोर्टेट तो आप कहेंगे बहारतिय सविधान में प्रस्तावना या उदेशी का सुनना एक में कि बहारतिय सविधान में प्रस्तावना को लेकर की क्या है तो आप कहेंगे कि बहारतिय सविधान है वह लगभग ज्यान रखेगा वह लगभग साथ से क्या है परभावित है याद रखेगा आप जो पढ़ते हैं अमेरिका कनाडा ओस्टेलिया बिर्टेन जापान फ्रांस ये तो मुख्य रूप से प्रभाव है ये तो मुख्य रूप से प्रभाव है लेकिन आलवर बात चीत करें अपन तो भारतिय सविधान लगबग साथ देशों से प्रभावित है और एक बात बताईए जब साथ देशों से प्रभावित है तो भारतिय सविधान की जो आलोचक है वो ये कहते हैं कि भारतिय सविधान है वह उधार का थेला है वह क्या है? उधार का थेला है. समझना एक मिन. अगर अपन बातचीत करें भारती सविधान की तो आप कहेंगे भारती सविधान लगबग कितने देशूं से परभावित है? 60 देशूं से. अब एक बात बताई ये कोई देश का सविधान ये प्रश्तावना के उपर भी पड़ा है तो अब ध्यान दखिएगा वेरी वेरी इंपोर्टेंट कि भारती सविधान की जो प्रश्तावना है उन पर किसका प्रभाव है समझेगा बहुत प्यारा पॉइंट है जहां से क्यूस्टन होने की पूरी पूरी संभावना है और आप कहेंगे कि भारती सविधान की उपर जो प्रभाव है प्रस्तावना के उपर वो पहला प्रभाव है उदेश से प्रस्ताव का समझेगा पहला प्रभाव कोन सा है उदिश्य प्रस्ताव का दूसरा प्रभाव प्रस्तावना पर है वो अमेरिका का है फिर आप कहेंगे तीसरा जो प्रभाव है प्रस्तावना के उपर वो आप कहेंगे और चोथा प्रभाव है प्रस्तावना पर वो आप कहेंगे क्रांत यहां से बहुत जबर्दस्त आपका क्यूशन होने वाला है कि भारतिय सविधान की जो प्रस्तावना है वह सविधान की बात तो अपने कर ली कि लगबग साथ देशों से प्रभावित है लेकर आपन पढ़ क्या रहे हैं प्रस्तावना पढ़ रहे हैं तो आप ध्यान किसका है अमेरिका का तीसरा प्रभाव किसका है ओस्तेलिया का और चोथा प्रभाव विश्व में दो बड़ी करांतिया हुई है एक फ्रांसिसी करांती और एक आपकी कौन सी हुई है रूसी करांती इन दोनु करांतियों का भी क्या है प्रभाव है बताए किलियर हुआक न प्रभाव किसका है तो आप कहेंगे पहला प्रभाव उद्य से परस्ताव का सुनना एक मिट पहली बात तो ज्यान रखेंगे याद रखेगा यह है मूल रूप से प्रभावित है यह है उद्य से परस्ताव से मूल रूप से क्या है प्रभावित याद रखेगा उद्य से परस्ताव से में पहला पॉइंट कहे रहा हूं कि उद्य से परस्ताव से परस्तावना मूल रूप से प्रभावित है क्यों क्यों उद्दे से कामे बनल गया दोस्तों तो जहां दखेगा उद्दे से प्रस्ताव से प्रस्तावना मून रूप से प्रभावित है। किस ने परस्तूत किया था तो आप कहेंगे ये जवाहरलाल नहरू ने परस्तूत किया था, कब परस्तूत किया था तो आप कहेंगे 13 दिसंबर 1946 को परस्तूत किया था और एक और क्यूसर सविधान सभा ने इसे कब सविकार किया था तो आप कहेंगे 22 जनवरी 1947 को याद रखे बंगि कि बहरतिय सभिधान की जो परस्तावना है वो मुखे रूप से किसे प्रभावित है तो आप कहेंगे शर उदेश seasonal परस्ताव और वीटấu नमबर दो परस्तुत किस ने किया है तो आप कहेंगे जोआलल नहरू ने परस्तुत किया है कब परस्तुत किया है 13 दिसंबर 1936 को परस्तुत किया है सविकार कब किया है तो आप कहेंगे सविधान सभाने से सविकार किया है 22 जनवरी 1947 को बताइए पहला पॉइंट के लिए देश एक नाम सुनिएगा, जैसे मैं अब लिखाओं देश, क्यों सन ये पूछ लिया जाए, देश का मतलब, कि भारतिय सविधान की परस्तावना, किस देश से ली गई है, सुना, किस देश से ली गई है, तो आपका राइटेंस्वर क्या आएगा, आप कहेंगे सब अमेरिक किस देश से ली गई है, क्या आएगा राइटेंस्वर, अमेरिका, और ध्यान रखेगा, दो सवतंतरता ओर है, एक आपकी सवतंतरता है, व्यक्तिगत सवतंतरता है, राजनेतिक सवतंतरता, व्यक्तिगत सवतंतरता, और राजनेतिक जो सवतंतरता है, वो भी किस से परभा किसे परबाभावित हैं अमेरिका से, बोढ़ यह और सुनीयगा, तीसरा महीं कि बहुंद से Mitte करता है। और अगरा ध्यान रखेगा दो क्रांतिया, फ्रांसिसी क्रांति और रूसी क्रांति, और फ्रांसिसी क्रांति से ध्यान रखेगा तीन सब्द प्रभावित हैं दोस्तों, एक है सवतंतरता, एक है समता, या आप कह सकते समानता, और एक है आपका बंदूता, सवतंतरता, समानत और ये जो बंदूता सब्द हैं प्रस्तावना के अंदर ये किस क्रांती से प्रभावित हैं तो आप कहेंगे फ्रांसिसी क्रांती से प्रभावित हैं और इसके बाद में है रूसी क्रांती और ध्यान रखेगा रूसी क्रांती से प्रभावित है आपका न्याई सब्द। अमेरिका का तीसरा परभाव ओस्तेलिया का और चोथा परभाव दो क्रांतियां एक फ्रांसिसी क्रांती और एक रूसी क्रांती अब ध्यान रखेगा पहला तूशन इस प्रकार से पूछा जाए भारतिय सविधान की प्रस्तावना प्रभावित है और उसमें आपका आजये से प्रस्ताव भी और उसमें आजाए अमेरिका भी उसमें आजाए और सेया विटों में और सेक रांति और इन चारू में तो आप कहेंगे जुवाला नहरू ने कब परस्तुत किया? 13 दिसंबर 1946 को. सविकार कब किया? सविधान सभाने. तो आप कहेंगे 22 जनवरी 1947 को. के लिए दूसरा प्रभाव किसका है? तो आप कहेंगे अमेरिका का. अमेरिका से क्या प्रभावित है? तो देखो देश का मतलम म और एक राजनेतिक सवतंतर्ता. व्यक्तिगत का मतलब है आपकी जो Пरसनल लिबर्टी है. जैसे आप अनुछे 19ay में पढ़ते हो, कि परसनल लिबर्टी में आपको सभासंबेलन की सवतंतर्ता है, वाकुरा व्यक्तिकी सवतंतर्ता है, संग बनाने की सवतंतरता है इस टाइप की राजनेतिक सवतंतरता राजनेतिक सवतंतरता का मतलब है आपको चुनाओं में खड़े होने का अधिकार है आपको मत देने का क्या है अधिकार है तो राजनेतिक सवतंतरता और व्यक्तिगत सवतंतरता भी किसे प्रभावित है अमेरिका से तीसरा अब ध्यान रखेगा ये तो अपने देख लिया एक आउरण कि भई कहां से लाया गया है क्या मामला है विस्व में पहली बार कहां आई भारत में कैसे आई और प्रस्तावना के बारे में क्या क्या कथन कही जाते हैं ध्यान रखेगा फेस्ट गेट से लेकर के लास्ट पी टी आई तक सारी एक्जामू के लिए उपयोगी है टैंसन में आई ये इमत आपका फेस्ट प्रस्तावना का अब आप प्रस्तावना से तभी क्यों सही कर सकते हो जब आपको प्रस्तावना याद होगी जब प्रस्तावना याद होगी और ध्यान रखेगा इस प्रस्तावना को मेरे साथ तयार कर लीजी आप पहली बात तो ध्यान रखेगे प्रस्तावना है क्या अभी मैं एक मिन्ट आपको सुना देता हूं और फिर इस पूरी प्रस्तावना को अपन तीन पार्ट में पढ़ेंग बहुत बढ़िया गजब देखो आप तो जोस के साथ आभी मेरे को आपके कमेंट्स दिख रहे हैं मैं प्रतिक चीज को देख पा रहा हूं और बहुत बढ़िया आप तो सिर्फ तयार कर लीजीगा ठीक है हम भारत के लोग भारत को एक संपून परभूत्व संपन अधिपंथ निर्पेश लोक्तंतरात्मक गनराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरीकों को समाजिक आर्थिक और राजनेतिक न्याय विचार अभिव्यक्ति विश्वास धर्म और उपासना की सवतंतरता परतिष्टा और आउसर की समता प्राप्ट कराने के तथा उन सब में व्यक्ति की गरीमा और राष्टर की एकता और अखंडता को सुनिशित करने वाली बंदूता को बढ़ाने के लिए दर्ड संकलित होकर अपनी इस सविधान सभा में आज तारिक 26 नवंबर 1949 मिती मार्ग सीर्स सुक्ल सप्तमी समवत 2006 विकर्मी को एत्तद द दुआरा इस सविधान को अंगी करत अधीनिय मित और आत्मार्पित करते हैं ध्यान रखेगा प्रस्तावना डिटो ऐसी की ऐसी आपको याद होनी चीए और आब इस प्रस्तावना का अपन करते हैं पोस्ट मार्डम चीर फाड करेंगे एक एक पॉइंट का और ध्यान रख साथ साथ लिखते रहे हम भारत के लोग याद रखी याद कर लो हम भारत के लोग भारत को हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण परभूत्वे संपन याद कर लेना साथ साथ एक संपूर्ण परभूत्वे संपन समाजवादी समाजवादी पंथ निर्पेक्स लोकतंत्रात्मक याद रखीगा लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए प्रष्टावना को आपन कितने पार्ट में पढ़ेंगे प्रष्टावना के टुकड़े करकें अपन तीन पार्ट में पढ़ेंगे और यह पार्ट फ्रष्ट है आपका जहां तक मैंने लिखा है पहले इसकी सैपरसंग व्याथ्या करेंगे और आपके सामने क्या लिखा हुआ है हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण परभूत्व संपन समाजवादी पंथ निर्पेक्स लोक तंतरात्मक गंडराजी बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागर करने की कोशिशी नहीं करते अपना सिर्फ इतना है पढ़ते हम भारत की लोग और फिर नीचे डैस डैस लगा करकर और लास्ट में आब आजाते वो अंगीकर्थ अधीनियमित और आत्मार्पित करते हैं बस और फिर आप एक्जाम देने चले जाते हैं और फिर ऐसे आते है कि सब सब कुछ याद था लेकिन सर सलक्सन नहीं हुआ अरे सब कुछ याद नहीं था आपको डैप्ट में जाना ही पड़ेगा और डैप्ट में पढ़ना ही पड़ेगा किलियर तो देखेगा इस प्रस्तावना पार्ट फेस्ट की व्याख्या क्या हो जाएगी और देखेगा पहली व्याख्या आपके सामने दिखाई दे रहा है हम लोग पहला पॉइंट आपके सामने कि प्रस्तावना में हम लोग सब्द कहां से लिया गया है याद कर ले ना भाई पहले पार्ट की व्याख्या और परते क्यूशन आपके टिप्स पे याद हो जाना चीए और आपके स प्रस्तावना से याद रखेगा, अमेरिका की सविधान की जो प्रस्तावना है, उसकी सुरुवात भी होती है, हम अमेरी की लोग, और यू एनो, यू एनो की सुरुवात भी कहां से होती है, हम यू एनो की लोग, तो ध्यान रखेगा, प्रस्तावना के अंदर जो ये हम पूछेंगि कि सर, अमेरिका से लेने कि क्या जूर पड़े गे, वैश्य साथ समुंदर पार्म्ह तेरे पीझे पीछे आ गई, कहां अमेरिका, कहां भारत, और वहां से अपनने एक सब्ध उठाया, हम लोग इसका मतलब क्या है, तो ध्यार रखेगा हम लोग सब्द का अर्थ क्या होता है, बहुत प्यारा, ध्यार रखेगा हम लोग सब्द का अर्थ होता है कि प्रस्तावना के अनुसार सविधान की सक्ती किसमे नहीत है, तो आप कहेंगे सविधान की सक्ती जनता में नहीत है, सविधान की सक्ती किसमे न प्रस्तावना के अनुसार सविधान की सक्ति नहीं है अब उल्टा की सविधान की अनुसार सक्ति जन्ता में नहीत है प्रस्तावना का यह कौन सा सब्द व्याखित करता है तो यह कौन सा सब्द कहता है तो आप कहेंगे यह हम लोग सब्द कहता है फिर एक और क्यूसन हो जाए यहां से फिर ध्यान रखेगा कि भारत में कोन सी संपर्भुता है, तो आप कहेंगे भारत में लोक्तिरिये संपर्भुता है, लोक्तिरिये संपर्भुता का मतलब क्या होता है, आप कहेंगे लोगत्री संपर्भूता का मतलब भी वो ही होता है कि सविधान के सक्ति किसमी नीत है जनता में बताइएगा भई पहला सब्द समझ में आया और नहीं आया इस पार्ट का पहला सब्द जो अपन बात्चित कर रहे हैं ध्यान रखी का कौन सा हम लोग और हम लोग सब्द कहां से लिया गया है आप कहेंगे नमबर एक अमेरिका से या यूएनो की प्रस्तावना से लिया गया है नमबर दो हम लोग सब्द का साब्दिकर्थ क्या होता है तो आप कहेंगे सविधान की संपून सक्ति किसमे नीत है जनता में नीत है और नमबर तीन आप कहेंगे कि हम लोग सब्द कौन सी संपर्भूता को दर्शाता है तो आप कहेंगे सर हम लोग सब्द है वो लोग पिरिये संपर्भूता को दर्शाता है किसको दर्शाता है लोग पिरिये संपर्भूता को दर्शाता है सर फरोसी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है एक हसरत है मर मिट जाने की अब तेरी चर्चाएं गैर के महफिल में है बताइए भई हम लोग सब्द केलियर हुआक नहीं हुआ हो गया अगला देखेगा हम लोग के बाद में देखेगा यहाँ पर आपको नाम दिख रहा है भारत और एक और दिख रहा है भारत तो आपसे पूछा जाए कि प्रस्तावना में भारत नाम का उल्लेक बारत नाम का उल्लेक कितनी बार हुआ है तो याद रखीगा प्रस्तावना में भारत नाम का उल्लेक कुल दो बार हुआ है याद रखी मैं सीधा सीधा क्यों सकता है कि परस्तावना में भारत नाम का उल्लेκα कितनी बार हुआ है और इस पहली लाइन में हुआ है बाकी कहीं पर भी भारत नाम है वेरिवेरि इंपोर्टेंट अगला प्रस्तावना में हमेशा पूछा जाता है सब्दू पंथ निर्पेक्स, चोथा है लोक तंतरात्मक और पांचवा कौन सा है गण राज्ये भाई साब ध्यान डख लीजिएगा लगातार प्रस्तावना से सब्दू का करम जरूर बनता है और अगला यहीं से अपन प्रस्तावना में सब्दू का करम याद रखेगा प्रस्तावना में सब्दू का करम और यह पांच सब्द याद रखेगा कोन कोन से है मेरे साथ सा तयार कर लीजिएगा पहला सब्द कोन सा है तो आप कहेंगे संपूर्ण परभूत्वे संपन संपूर्ण परभूत्वे संपन दूसरा सब्द कोन सा है तो आप कहेंगे समाजवादी कोन सा समाजवादी और तीसरा कौन सा है तो इसके बाद में है पंथ निर्पेक्स कौन सा है पंथ निर्पेक्स इसके बाद में कौन सा है तो आप कहेंगे लोक तंतरात्मक कौन सा है लोक तंतरात्मक और इसके पसात कौन सा सब्द है तो आप कहेंगे गनरादिस सब्द पहली बात ये पांचो सब्दू का करम आपको याद होना चीए, सिधा ही कुशन आ सकता है, रस्तावना में दिये गए सब्दू को करम से जमाएं, तो पहला कौन सा हो गया, फटा फट तैयार कीजिए, नमबर एक, संपूर्ण परभूत वे संपन, दूसरा कौन सा हो गया, समाजवादी तीसरा कौन सा हो गया, पंथ निर्पेक्स, चोथा कौन सा हो गया, लोकतंतरात्मत, और पांचवा कौन सा हो गया, गणराज्ये, अब देखो और कुशन क्या आते हैं, दोस्तों ये आपका चोथा कुशन यहाँ से हो गया, अब इन पांचो सब्दू का आपको अर्थ भी याद होना चीए, मिनिंग भीज की याद होनी चीए कि संपूर्ण परभूत्व संपन क्या होता है, समाजवादी क्या होता है, पंथ निर्पेक्स क्या होता है, लोकतंतरात्मत क्या होता है, और गणराज्ये क्या होता है, अपन क्या है, इतना ही पढ़कर के छोड़ देते और इतना ही पढ़के छोड़ देते हैं फिर क्यों सन यहां से आता है तो फिर लड़के कहते हैं सर्फ पढ़ा नहीं हमने तो एक बात ध्यान रखेगा अपन सभीधान के परतेक सब्दकार देखते हुए पढ़ेंगे यहीं पोस्ट मार्डम करेंगे सभीधान का तो संपूर्ण परभूत्वय संपन ध्यान रखेगा संपूर्ण परभूत्वय संपन अब इसका साब्दिक अर्थ क्या होता है संपूर्ण परभूत्वय संपन तो इसका मतलब है देखो संपूर्ण परभूत्वय संपन सब्द है यह एक सब्द से जुड़ा हुआ है जिसको अपन कहते हैं संपर्भूता, कौन सा सब्द कहते हैं, संपर्भूता, और संपर्भूता से ही, सुना, संपर्भूता से ही क्या बना है, संपूर्ण पर्भूत्वे संपन, अब आप कहेंगे, संपर्भूता क्या होती है, तो ध्यान रखीगा, संपर्भूता का संपर्भूता है किसी भी राश्ट्र को अपने आप में सर्वोच सक्ती के रूप में दर्शाती है सुणना दूसरा ज्यान रखीगा संपूर्ण परभूत्व संपन या संपर्भूता की दो अर्थ है समझेगा दो मामले होते हैं एक व्यक्ति का आंतरिक मामला होता है एक व्यक्ति का क्या होता है आप कहेंगे एक व्यक्ति का आंतरिक मामला होता है और एक व्यक्ति का बहिये मामला होता है दो मामले होते हैं कौन-कौन से एक आप कहेंगे आंतरिक मामला और एक कौन सा है बहिये मामला अब समझना संपूर्ण परभूत्व संपन जो सब्द है वो क्या कहता है या संपरभूता कहती क्या है तो अगर ध्यान रखेगा यदि कोई देश अपने आंतरिक मामलू में सर्वोचे हो ध्यान रखना अपने आंतरिक मामलू में क्या हो सर्वोचे हो और बहिये रूप से बहिये मामलू में क्या हो? सवतंतर हो. बाहिये मामलू में क्या हो? सवतंतर हो. तो ऐसे राष्टर को अपन क्या कह सकते हैं? संपूर्ण परभूत्व संपन. ऐसे राष्टर को अपन क्या कहेंगे? संपूर्ण परभूत्व संपन. दुबारा सुनिएगा कि भारत संपूर्ण परभूत्व संपन है क्योंकि वो अपने आंत्रिक मामलों में क्या है सर्वोचे है और बाहिये रूप से क्या है सवतंतर है और भारत की बात छोड़ो आपकी बात लीजिए आप जैसे या रह रहे हो तो आप अपने आंत्रिक मामलों में सर्वोचे होक नहीं हो बताए कोई यदि आपके आ बेल्कुल सवतंतर OND हैं तो क्या संपूर्ण परभूत्व संपन हों बताइए किलिर हुआ अक नई आप क्यूसर्ण क्या पुछागा सुनना एक मीन क्यूसर्ण की परकर्ति समधना यहां से रटना नहीं है क्यूसर्ण यह जाए कि भारत संपूर्ण परभूत्व संपन है सुनना भारत संपूर्ण परभूत्व संपन है और आप से फिर कहेगा कथन फेस्ट कथन फेस्ट और फिर आप से कहेगा कथन सेकिंद अब क्यूशन का एक पोस्ट मार्डम कर लिजीगा भारत संपूर्ण परभूत्व संपन कथल फेस्ट कहा है, कि भारत अपने आंतरिक मामलू में, आप कहेंगे आंतरिक मामलू में सौतनतर है, और कथल सेक रहे, भारत अपने भाईये मामलू में सर्वोचे है बहाई ये मामलू में क्या है सर्वोचे है सुनना दो कथन दे रहा हूं मैं भारत संपूर्ण परभूत्व संपन है क्यूं और कथन आ रहे हैं आपके सामने दो एक है कथन फैस्ट भारत अपने आंतरिक मामलू में 37 है एक आरा कथन सेकंड भारत अपने भाहिये मामलू में शरोचρε है और फिर नीटिक उसन देगा option देगा कथन स्चाह सही है कथन सीकंड साई है कथन स्चपोर सेकंड दोनु सही है और कथन फैस्ट और सेकंड दोनु गलत हैं अब देखेगा मैंने क्या कहा कि संफण परभूत्वा संपण में दो मामले हैं आंतर की मामलोráं में क्या होना ची तो इसका मतलब कथन फैस्ट और सेकिन दोनु गलत हैं कथनु और सेकिन दोनु गलत हैं बताओ भई संपूर्ण परभूत्व संपन सब्द का अर्थ समझ में आयाक नहीं आया फटाफट बता दीजीगा मेरे को थम सब कर दीजीगा कि संपूर्ण परभूत्व संपन सब्द संपरभूता से जुड़ा हुआ है जिसका साब्दी करत होता है सर्वोचे सकती और फिर दो मामले याद रखीगा एक होता है आंतरिक मामला और एक होता है भाईये मामला संपूर्ण परभूत्व संपन राष्ट ये कहता है कि कोई भी राष्ट अगर संपूर्ण परभूत्व संपन होगा तो ध्यान रखेगा, वह है अपने आंतरिक मामलों में, वह है अपने कौन से मामलों में, आप कहेंगे आंतरिक मामलों में क्या होगा, आप कहेंगे सरवोचे होगा, और भाईये रूप से क्या होगा, तो आप कहेंगे भाईये रूप से वो सवतंतर होगा, किलियर संपून प बड़ा प्यारा कंसेब्ट है समाजवादी बोल दो या समाजवाद बोल दो पहली बात तो आपई समाजवाद सब्द का उलेख समाजवाद सब्द का उलेख मुल प्रस्तावना में नहीं था पहला point दो यह ध्वा रखीगा कि समाजवाध सब्द का उल्लेक मूल प्रस्थावना में नहीं था। तो आप कहेंगि सब्दमूल प्रस्थावना। उन्नीस सू छिंतर की तैत, जोड़ा कब गया, तो आप कहेंगे, बियाली स्वा सबिधाद सन्सोधन उनарт मेंच छिंतर की तैज़ोडा गया, क्लियर, अब ध्यान रखेगा, सबसे पहले तो अपने ये आर्थ देखे कि समाजवाद क्या होता है, समाजवाद होता क्या है, पहले concept आपन देख रहे हैं सिर्फ समाजवाद का, ध्यार दकीका समाजवाद सब्द है कि समाज में पद प्रतिष्टा व्याई के आधार पर व्याई के आधार पर आई के आधार पर एच शमाच आधा को दूर करने वाली जो विचारधारा है वो क्या कहलाती है समाजवाद कहलाती है पहले तो सीधा कंसप्ट तयार केजिएगा कि समाजवाद क्या है तो आप कहेंगे समाजवाद पद परतिष्टा वै आई क्या अधार पर जो हमारे समाज में पद है परतिष्टा है आई है उसके अधार पर जो है समानता है उसे दूर करने वाली विचारधारा क्या कहलाती है, समाजवाद कहलाती है, पहले तो ये concept clear होना चीए, clear हो गया, अब देखो, अब आपन कहें कि अगर प्रस्तावना के according अपन पढ़ें, तो आप कहें समाजवाद दो परकार का है, समाजवाद कितने परकार का है, तो आप कह समाजवाद, एक कौन सा है, लोकतांत्री के मिश्रित समाजवाद, सुमना एक मिन, पहले अपन ने देखा समाजवाद का मूल अर्थ, आप कहेंगे समाजवाद क्या है, पद परतिष्टा आई के अधार पर जो समाज में ऐस समानताएं हैं, उनका विरोध करने वाली, उनक समाजवाद के लेकर आप कहेंगे कि समाजवाद मुख्यत दो परकार का है, समाजवाद मुख्यत कितने परकार का है, दो परकार का, एक आपका कौन सा आगया, आप कहेंगे एक सर आगया सम्मेवादी समाजवाद, और एक आपका आगया लोकतांत्रिक मिश्रित क्या कहता है पहला कहता है कि किसी भी देश की अर्थ विवस्ता पर समझना किसी भी देश की अर्थ विवस्ता पर केवल राज्य का नियंतरन होगा केवल राज्य का ही क्या होगा नियंतरन होगा याद रखीगा कि किसी भी देश की जो अर्थ विवस्ता है उस पे सब कुछ न अंतरन राज्य का होगा चाहें तो वो उत्पादन के साधन हो या वित्रन के साधन हो या कोई भी साधन हो तो तल सारोजनिक होगा राज्य का मतलब है सरकारी होगा उसमें प्राइवेट को कोई जगए नहीं मिलेगी और अगर प्राइवेट को जगए नहीं मिलेगी तो आप कहेंगे ये साम्मेवादी समाजवाद नीजी संपती का कौन सी संपती का नीजी संपती का विरोध करता है नीजी संपती का क्या करता है विरोध करता है कंसप समझ लेना कूसन फशेगा यहीं से कि समाजवाद कितने प्रकार का होता है दो प्रकार का एक साम्मेवादी कि किसी भी देश की अर्थ व्योस्ता पे केवल सरकार का नियंतर हो, वहाँ पे प्राइबेट को कोई जगह नहीं हो, और दूसरा आप कहेंगे ये कोर सी संपती का विरोध करता है, नीजी संपती का, अधनाम सामी वाला गाना सुना होगा, कि थोड़ी सी लिप्ट करा दे, ए मिश्री समाजवाद, लोगतांतरिक मिश्री समाजवाद जस्टिस का उल्टा है, ये क्या कहें रैशनला, अर्थ व्योस्ता पे केवल राज्य का नियंतर होगा, ये कहता है किसी भी देश की जो अर्थ व्योस्ता है, किसी भी देश की जो अर्थ व्योस्ता है, उस पे सरकार का नियंतन भी होगा और उसमें प्राइवेट प्राइवेट का मतलब है नीजी का भी नियंतन होगा कुछ भाग सरकारी होगा कुछ भाग नीजी होगा और एक बात पता ही यह जो सामयवादी समाजवाद है किसका विरोध कर रहा है नीजी संपती का लेकिन यह क्या करत आप मुझ से पूछेंगे कि इतनी बड़ी राम काणी पढ़ाई क्या मतलब हुआ इसका तो अब आप से पूछेगा भारत में कौन सा समाजवाद है तो आप कहेंगे भारत में लोकतांत्रिक मिश्रित समाजवाद है ये साम्मेवादी समाजवाद नहीं है भारत में कौन सा समाजवाद है आप कहेंगे लोकतांत्रिक मिश्रित समाजवाद है भारत ये समाजवाद की विशेषता क्या है तो आप कहेंगे बहारते समाजवाद में अर्थ वेवस्ता पर राज्य वे सरकार या कह सकते सरकार वे नीजी दोनु का नियंतन होगा और नमबर दो यह है नीजी समपती का क्या करता है समर्थन करता है अब दोस्तो अब दोस्तो सुनना क्यूसन क्या पूछेगा आपसे क्यूसन क्या पूछे बहुकतांत्रिक Mishrit समाजवाद है। पिर देगा आपको कारण, और कारण में देदेगा R, और फिर कहेगा यह है नीजी सम्पति का, यह है नेजी संपती का विरोध करता है, सुनना एक मिन्ट क्यूसन की परकर्ति सुननो, तब मैं इतना डेप्ट में लेके जा रहा हूँ आपको, और फिर आपको देगा पहला उप्षन, अब होते हैं, तथा आरेकी सही व्याख्या करता है, दूसरा है, अब हर दोनु सही है तथा आरेकी सही व्याख्या नहीं करता है, समझना और तीसरा है कि A सही है A सही है R गलत है और चोथा है R सही है R सही है और A गलत है अब बताइए वाई अगर आपका concept केलियर है मैं फिर कहा रहा हूँ अगर आपका concept सही है तो इस्क्यूर्शन का इस तरह से post-partum करोगे कि मज़ा आ जाएगा शुनना भारत में लोक्तांतरिक मिश्रित समाजवाद है बताओ सही है गलत आपका रेशन बिल्कुल सही है सामयवादी समाजवाद वह नहीं है भारत में लोक्तांतरिक मिश्रित समाजवाद है दूसरा कारण आर यह नीजी समपति का विरोध करता है अरे मेरे परवू नीजी समपति का विरोध करता है या नहीं करता अगर लोक्तांतरिक मिश्रित समाजवाद है तो यह नीजी समपति का समर्थन करता है विरोध नहीं करता सामयवादी समाजवाद क्या करता है विरोध करता है तो इसका मतलब A सही है और R क्या हो गया गलत तो आप देखेगा A सही है और R क्या हो गया गलत बताओ वई किलियर हुआ कि नहीं हुआ समाजवाद सब्द किलियर हुआ कि नहीं हुआ समाजवाद फिर समझ लो फिर याद कर लो सबसे पहले आप देखेंगे सम समाजबाद वह सब्ध है जो पद परतिष्टा वह आई के आधार पर समाज में ऐसमानता के जो विचार हैं उनको दूर करने वाली जो विचार धारा है वो समाजबाद है समाजवाद कितने परकार का है तो आप कहेंगे दो परकार का है वो खेता है साम्मेवादी समाजवाद और एक है लोक्तांतरिक मिश्रित समाजवाद फिर आप से पूछेगा कि साम्मेवादी समाजवाद और लोक्तांतरिक मिश्रित समाजवाद में अंतर क्या है तो आप कहेंगे साम्मेवादी समाजवाद है ये तोटल नियंतन सरकार का चाता है नमबर दो जब तोटल नियंतन सरकार का होगा तो इसमें नेजी संपती होगी ही नहीं इसके बाद में अगर अपना ये लोक्तांत्रिक मिश्रित समाजवाद तो इसका जश्ट उल्टा ये कहता है कि सरकार जो अर्थवेवस्ता होगी उस पे सारवजनिक प्रस नीजी दोनू का नियंतन होगा और यदि नीजी होगा तो ये नीजी संपती का क्या करता है समर्थन क अगला देखेगा अब तीसा सब्द देखो लोकता है आपका संपूर्ण परभूत्व शंपन हो गया समाजवाद हो गया फिर आप कहेंगे पंथ निर्पेक्स सुनना एक मिल बड़ा प्यारा पॉइंट है आप कहेंगे पंथ निर्पेक्स क्या होता है क्योंकि तीसा मूल प्रस्तावना में नहीं था बताइए किलिए रुवाक नहीं हुआ कि इसका उलेख भी मूल प्रस्तावना में नहीं था किलियर तो फिर इसे जोड़ा कब गया तो आप कहेंगे सरी से बियारीसवा सविधान संसोदन उननी सो छिंतर के तैज जोड़ा गया है फिर आपसे पूछा जाए पंथ निर्पेक्स क्या होता है समझना पंथ निर्पेक्स होता क्या है तो आप कहेंगे पहला कि किसी भी राष्टर का कोई राज की धर्म नहीं होगा कोई राज की धर्म नहीं होगा समझना पहला point क्या हो गया कि पंथ निर्पेक्स राष्ट्र आप किसे कहोगे तो आप कहेंगे पंथ निर्पेक्स राष्ट्र वहे राष्ट्र होता है जिसका कोई special धर्म नहीं होगा अपनी तरब से कोई धर्म घोसिते नहीं करेगा और नमबर दो ध्यान रखेगा वहे सभी धर्मों को समान रूप से बढ़ावा देगा ऐसा राष्ट्र कोई सा राष्ट्र है तो आप ध्यान रखेगा पंथ निर्पेक्स राष्ट्र है गुबरा शुलो पंथ निर्पेक्स पहला मूल प्रस्तावना में इसका उलेक नहीं था, नमबर दो, इसे बियारी स्वे सविधान संसोधन उने सो चिंतर के तह जोड़ा गया, फिर पंथ निर्पेक्स होता क्या है, तो आप ध्यान रखेगा, पंथ निर्पेक्स वह राष्टर है, जिसका कोई राज की धरम नही होता है, और नमबर दो, वह सभी धरमु को समान रूप से क्या देता है, बढ़ावा देता है, ऐसे राष्टर को अपन क्या कहेंगे, पंथ निर्पेक्स राष्टर कहेंगे, फिर ध्यान रखेगा, यहाँ पर एक केस आया था, जिसका नाम था, एस आर बो मैवाद, एस आर बो मैवाद, और यह आया था, एस आर बो मैवाद, उनिस सो चोराणवे में, बड़ा इंपोर्टेंट पॉइंट है भई, एस आर बो मैवाद कब आया था, तो आप कहेंगे, उनिस सो चोराणवे में आया था, और इस एस आर बो मैवाद में ध्यान रखेगा, पंथ पेकस्ता को सवीधान का मूल धाचा गोसित किया गया तो याद रखीगा सिधा-सिधा ये आपसे केस भी बहुत बढ़ियतरी केसे पुछेगा कि पंथ निर्पेकस्ता सवीधान का मूल धाचा है ये किस केस में घोसित किया गया था और option हो सकते हैं गोलकनात वाद, एक हो सकता है बेरुबाडी वाद, एक हो सकता है S.R. बोमई वाद, और एक हो सकता है L.I.C. इंडिया वाद, और फिर आपसे सही option क्या करवा सकता है, अलग करवा सकता है, तो ध्यान रखेगा, पंथ निर्पेक्स्ता सविधान के मूलडाच में सामिल है, यह किस केस में कहा गया था, तो आप कहेंगे यह पंथ निर्पेक्स्ता के लिए S.R. बोमई वाद में कहा गया था, बताइए वाद, पंथ निर्पेक्स्ता के लिए होई का नहीं हुई, तीन सब्द संपूर्ण परभूत्व संपन के लिए, दूसरा समाजव इसे बाद में लोकतंत्रात्मक किया है तो आप कहेंगे पहरी तो आपको सिधा सिधा समझ में आ रहा है, लोकतंतर आत्मक किसे जुड़ा हुआ है, आप कहेंगे लोकतंतर आत्मक जो सब्द है, ये लोकतंतर से जुड़ा हुआ है, किसे जुड़ा हुआ है, लोकतंतर से, अब ध्यान रखेगा, यदि आपको लोकतंतर का अर्थ समझ में दुखो लोगतंतर सभ्ड का पोस्ट मार्डम करो आप देखो लोकतंतर है आप कहेंगे यह अंगरेजी के डेमोक्रेसी अंगरेजी के कोम से सब्से बना है तो आप कहेंगे डेमोक्रेसी सब से बना है कौन से सब से बना है डैमोक्रेसी सब से बना है और ये अंग्रेजी का डैमोक्रेसी है इसकी उत्पती हुई है ग्रिक भासा याद रखेगा ग्रिक भासा की दो सब्दू से एक है डैमोस और एक है क्रेसी एक है डैमोस एक है क्रेसी डैमोस का मतलब होता है जनता और क्रेशी का मतलब क्या होता है सासन इसका मतलब है लोकतंतर किस सासन परणाली को दर्शाता है तो आप कहेंगे लोकतंतर जनता के सासन को दर्शाता है जनता के सासन को दर्शाता है तो इसका मतलब लोकतंतरात्मक सासन परणाली भी किसके सासन को दर्शाती है तो यह भी जनता के सासन को क्या करती है दर्शाती है ध्यान रखना भाई आप से सीधा पूछा जाए कि लोगतंतरात्मक सासन प्रणाली किस सासन को दर्शाती है तो आप कहेंगे जनता के सासन को दर्शाती है कैसे जनता के सासन को दर्शाती है तो आप कहेंगे ये जो लोगतंतरात्मक है ये इसका मतलब लोक्तंत्रात्मक शासल पंडाली किसको उलेखित करती है जनता के सासन को उलेखित करती है देखो भाई आज अपना टाइम हो चुका है कल अपन यही से फिर से शुरुआत करेंगे और ध्यान लखीगा तड़का उलका सब लग जाएगा लेकर एक वादा ओर करते वेचले जाएए कि सार कल जब आप आये तो यह सारी जो सिस्टम अभी समझा है यह टोटल अंगूलिव पर याद होना चाहिए टोटल किसल के याद होना चाहिए अंगूलिव पर देखना यह वादा तो आपको करना ही पड़ेगा त्यका है ओके जैहिंत जै भारत झाल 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 पीजिजन झाल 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 झाल